हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग सारे के सारे बच्चों। एक बहुत बड़े बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं महाराष्ट्र को लेके कि महाराष्ट्र का टेंटेटिव स्केड्यूल जो है bsc nursing को लेके वो रिलीज हो चुका है। तो सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि आपका जो टेंटेटिव है वो 9 और 10 मई को है, वहां पे bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम भी है उसी दिन और आपका gnm gnm का एंट्रेंस एग्जाम भी है। अब बच्चों को डाउट यही है कि सर अगर बच्चा दोनों एग्जाम देना चाहता है, यानी कि जिसको gnm gnm के एंट्रेंस एग्जाम को भी फाइट करना है और bsc nursing के एंट्रेंस एग्जाम को भी फाइट करना है, वो एक ही टाइम पे कैसे एग्जाम दे पाएगा? फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा मैं आपको कहना चाहूंगा कि ये टेंटेटिव स्केड्यूल है। अगर आप प्रॉपरली देखोगे लास्ट ईयर का भी, तो आप देखो आपको लास्ट ईयर भी 5 से लेके 15 यानी 10 दिन का गैप दिया गया था एग्जाम को लेके। यहाँ भी मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि आपका एग्जाम एक दो दिन शिफ्ट कर जाएगा, बिकॉज आपके स्टेट का एग्जाम है, आपके सेंटर्स आपके स्टेट में रहेंगे, आपके स्टेट से बाहर नहीं जाएंगे, तो आप इजीली ट्रैवल कर सकते हो। तो एक दो दिन का गैप जरूर से आएगा। अभी इस चीज को लेकर पैनिक होने की जरूरत नहीं है, बिकॉज बहुत सारे बच्चे मुझे स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं, तो मैंने शेयर किया सेपरेटली, मैंने बताया भी था आपको कि आपकी डेट रिलीज हो चुकी है, बट फिर भी मैं बताता हूं कि स्टेट कॉमन एंट्रेंस जो सेल है आपकी, महाराष्ट्र के जितने भी जॉइंट एग्जाम्स होते हैं वो सब के सब यही करवाती है। अब यहाँ पे इसने अपना रिलीज किया था टेंटेटिव स्केड्यूल, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट करने वाली वो ये है कि सीटी bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम आपका हो रहा है 9 मई और 10 मई को, अभी फिक्स नहीं है, टेंटेटिव है ये भी। और साथ ही साथ जो gnm anm का सीटी एग्जाम है वो भी आपका 9 और 10 मई को हो रहा है। यानी इन दोनों में ही क्या हो रहा है, एग्जाम जो है वो कोलैब कर रहे हैं। तो अगर एग्जाम एक साथ हो गए तो बच्चे पैनिक कर रहे हैं कि सर हमको दोनों ही एग्जाम देने हैं, हम क्या कौन सा एग्जाम दें। तो पहली बात तो बेटा आपको डरने की टेंशन नहीं है, एग्जाम आपके आगे पीछे शिफ्ट हो जाएंगे। लेकिन फिर भी आपको ऐसा लगता है कि नहीं सर हमारे एग्जाम आगे पीछे शिफ्ट नहीं होते हैं, हमें कोई एक ही एग्जाम चूज करना पड़ेगा, तो फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा मैं ये बोलूंगा आप इसको प्रेफरेंस दीजिएगा bsc nursing के एग्जाम को। बट डरने की फिर भी बात नहीं है, बिकॉज मैं एंड मेरे से बहुत सारे एजुकेटर्स हैं जो सीटी सेल को मेल करेंगे, एंड डेफिनेटली गवर्नमेंट को भी ये चीज पता है कि अगर उन्हें बेहतर बच्चे लेने हैं तो एग्जाम को सेपरेट डे पे कराना होगा। तो अपने एंड पे बेटा ये चीज कर सकते हैं कि अगर आपको चूज करना पड़े तो आप bsc nursing को चूज कीजिएगा। अब gnm gnm कौन से बच्चे चूज करें? फर्स्ट ऑफ ऑल जिनका कंप्लीट बैकग्राउंड हिंदी मीडियम का है वो बच्चे gnm exam को चूज कर सकते हैं अगर उन्होंने bsc nursing का एंट्रेंस भी भरा है तो। ये तो रही बात आपके gnm और gnm entrance exam को लेके। अब मैं आपके सामने बात करने वाला हूं कि जो बच्चा अब bsc nursing और gnm gnm की तैयारी करना चाहता है वो बच्चा क्या कर सकता है। वो आज ही Jay Academy से जुड़ सकता है। Jay Academy आपके लिए महाराष्ट्र स्पेशल बैच जो है वो है संघर्ष बैच, वो लेके आ रहा है। संघर्ष बैच जो है ये महाराष्ट्र के लिए है। आपके महाराष्ट्र एमएससीटी में एचएससी बोर्ड का जो सिलेबस आता है आपका, इस बोर्ड के सिलेबस पे आधारित आपका bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम होता है।
और bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम में आपके जो 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें आपका फिजिक्स भी है, जिसमें आपका केमिस्ट्री भी है, जिसमें आपका बायोलॉजी भी है, जिसमें आपका इंग्लिश भी है और जिसमें आपका nursing एप्टीट्यूड भी है। ये पांचों के पांच सब्जेक्ट आपको Jay Academy में पढ़ाए जाएंगे। वेल मैनर में ऑलरेडी महाराष्ट्र से हजारों बच्चे आके जुड़े हुए हैं और आपको भी पता है कि इससे पहले नीट एग्जाम के थ्रू आपका एंट्रेंस एग्जाम एडमिशन होता था, अब नीट से नहीं होता। अब सीईटी सेल को गठित किया गया, यानी सीईटी सेल से अब bsc nursing में एंट्रेंस एग्जाम से एडमिशन होते हैं। तो सारे बच्चे इसके अंदर आप देखोगे 93 परसेंटाइल पे लास्ट ईयर यानी 2023 पे कट ऑफ गई थी और बहुत सारे बच्चों ने अकेडमी से सिलेक्शन लिया। तो आपको ये मौका नहीं चूकना है, आप 2023 की जगह 2024 में अपनी एक सीट फिक्स कर सकते हैं। महाराष्ट्र में करीब करीब अगर आपको देखने को मिलेगी 10,000 प्लस सीटें हैं, जिसमें आपकी 300 सीटें गवर्नमेंट की है एंड बाकी जो रेस्ट सीटें हैं वो आपकी प्राइवेट की है। तो आपको हर बच्चे को इस गवर्नमेंट सीट के लिए फाइट करना है। बॉयज एंड गर्ल्स दोनों ही एलिजिबल हैं। किस तरीके से पढ़ाई की जाएगी आपको मैं छोटा सा एक बताता हूं। महाराष्ट्र बैच के अंदर आपको डेली बेसिस पे 4 लाइव क्लासेस हैं। लाइव क्लासेस का मतलब क्या होता है कि बच्चे आप टीचर से एकदम इंटरेक्ट कर पाओगे ऑफलाइन की तरह। कोई भी डाउट है टीचर से ऑन द स्पॉट आपने पूछा, ये सारी चीजें आपको मिलेगी Jay Academy के एप्लीकेशन पे। एप्लीकेशन कहां मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिख जाएगा, कमेंट में आपको पिन दिख जाएगा। तो वहां पे जाके प्ले स्टोर पे जाके अगर आप सिंपली सर्च करते हैं Jay Academy for nursing, आपको सिंपली सर्च करना है Jay Academy for nursing, आपको अपने आप से Jay Academy का एप्लीकेशन दिख जाएगा। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके आप महाराष्ट्र के संघर्ष बैच में जा सकते हैं। एंड फिर भी इशू हो तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको मेरे खुद के पर्सनल नंबर 8619850532 इस नंबर पे आप मेरे को मैसेज कर दीजिए और मेरे को इतना बता दीजिए कि सर मैं महाराष्ट्र से हूं और महाराष्ट्र के लिए तैयारी करना चाहता हूं, एक सीट हासिल करना चाहता हूं मैं, तो क्या करूं मैं आज से ही कि 9 मई को मेरा एग्जाम है, 9 मई को मेरा एग्जाम है, मेरे पास में आज से 180 दिन है, क्या मैं इन 180 दिनों में तैयारी कर सकता हूं? क्या मैं उन 300 सीटों में आ सकता हूं? क्या मैं सिलेक्शन ले सकता हूं? किस तरीके से कर सकता हूं? बिकॉज आपको इन चारों क्लासेस के अलावा भी बेटा करीब करीब साढ़े अट्ठारह हजार क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो जाएगी Jay Academy पे। इसमें आपके टेस्ट सीरीज, इसमें आपके डीपीपी डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स, इसमें आपके माइंड मैप्स, इसमें आपके वन शॉट क्लासेस, हर चीज इंक्लूड की गई है जिससे आप अपने सिलेक्शन को श्योर कर पाओ और इन 300 सीट्स के अंदर रिजर्व कर पाओ। ठीक है बच्चा party, and definitely ANM GNM को लेकर आप पैनिक नहीं होगे। डेफिनेटली मैं और मेरे से बहुत सारे हजारों आपके लिए एजुकेटर्स खड़े हैं जो सीईटी को मेल करेंगे ताकि वो उनकी अगर मर्ज होती भी है इनकेस डेट तो उसको सेपरेट किया जाएगा। तो पैनिक नहीं रहेंगे एंड अपनी तैयारी को, अपने जज्बे को हमेशा कायम रखेंगे अपने एक सीट के लिए। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।